मेरा नाम है लाना साइब सिंदे मैं बेश्टी में वर्क्षप दादे वर्क्षप में काम करता हूँ मैं मेरी दरफ से सबी बाहे वहनों का नमस्कार चाहता बैसाब दरफ बापिस से सवाल पूछ सकेंगे जीरी से और जोर से तर उच्छी आवाद में पूछे मेरा सवाल है मेरा बच्चा 28 बरस का है ओ मती मंद है मेरा बच्चा खाना पिरना चाहता है कुछ भी काम करता नहीं मा बफको गुशे से कुछ भी बोल सकता है और मैं इसके लिए भूँ जिलस क्या पर उसका कोई फैदा नहीं हो हो हुआ है मेरे को मैं इसलिए मैं आपके आदलत में आया हूँ आप मेरे सवालों का जवाब दीजिए मेरा बच्चा कुछ भी काम करता है खली गाली देता है तो मेरा क्या मक्सद है और धन्यवाद बैसाब ने सवाल पूचा है कि उसका बच्चा अठाई साल का है और कुछ भी काम नहीं करता है से सोते रहता है गाली देता है बातने मानता है तुमें क्या करो आप उनके वालद है तो आपका फर्द है कि आप अच्छी से अच्छी तालीम दे उसे आप ये जिस तरीके से कुरान मजीद में कहा गया है कि आपके बच्चे आपके लिए फितना है आपके लिए एक इम्तियान है तो आप अपने इम्तियान में पूरे तरीके से सफल ताप पानी की कोशिश कीजिए आपको आपका धर्म पुरा करना चाहिए आपका जो काम है आपका जो फर्द हो पुरा कीजिए आप बच्चे की ध आपने भगवान, अपने आल्ला है की तरफ सिर्फ आन्ला की बगवार कहने, सिर्फ अल्ला की इबादत कहने और किसी की नहिक ये आपका फर्द है देखो कि उसके सई इश्वर सई खालिक के बारे में उसे कहो और उसके बाद आपके मेहनत के बाद भी अगर आपका बेटा अगर नालाक निकलता है आपको अपना फर्द पूरा करना चाहिए आप इंत्यान में काम्याव होना चाहिए टीचर बच्चे को पढ़ाती है क्लास में पढ़ानी के बावजूद अगर बच्चा फेल होता है तो इसमें टीचर की गलती नहीं अगर टीचर बड़ाबर से नहीं पढ़ाती और फिर बच्चा फेल होता है तो गलती है टीचर की लेकिन अगर टीचर बड़ाबसे पढ़ाता है बच्चे लोग को और उन में से कुछ बच्चे फेल होते है तो गलती है उस तालिबे इल्म की टीचर की नहीं उसी तरीके से आप उनके वालिद है आप और आपकी बीवियों से सही तालिम देना चाहिए उसके इश्वर के बारे में क्या इश्वर एक है इश्वर के इलावा किसी की अबादत नहीं करना चाहिए और आखरी पेगंबर को मानना चाहिए ये आपका फर्द है कि आप उसे सका है उसके बाद अगर वो बत्तमीजी करता है आपकी बात नहीं मानता है आप अपना काम कर चुके आप फिर उसके बार उसके बार जम्मेदा नहीं रहेंगे आपको फिर भी उससे अच्छे से पेशाना चाहिए क्योंकि आप उसके वाले दे और आपको इंशाला सफलता मिलेंगे जिन्दगी में और हम दुआ करते है कि आपके बच्चे को भी दाइद दे और समझ दे चाहके वो अच्छी दिन्दगी बसर कर सके खुब दानसे तो कोश्चे